You all once again. इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने थ्योरम 8.1, 2, 3, 4 और 5 डिस्कस कर लिया था। आज हम लोग इसके आगे डिस्कशन करने वाले हैं। जो भी थ्योरम्स हैं 8.6, 8.7, उन दोनों थ्योरम्स को सॉल्व करेंगे और फिर कुछ एग्जाम्पल्स कर लेते हैं या फिर एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। ओके, तो चलिए थ्योरम 8.6 क्या है? Diagonal of a parallelogram bisect each other. ये थ्योरम है, मतलब अगर कोई पैरेललोग्राम है तो उसके डायगोनल, यहाँ पर डायगोनल कौन कौन है? डायगोनल है आपका ए सी एंड दूसरा डायगोनल क्या है? बी डी। ये दोनों डायगोनल आपस में क्या करेंगे? बाइसेक्ट करेंगे। बाइसेक्ट का क्या मतलब होता है? हाफ, मतलब एक दूसरे को इंटरसेक्ट इस प्रकार से करेंगे कि इनके जो भी पार्ट्स बने वो सभी आपस में क्या होंगे? इक्वल। तो कौन कौन से पार्ट बने हैं? ओ ए एंड ओ सी, ये आपस में क्या होंगे? Equal. O A equals to O C. Next कौन सा पार्ट बना है? ओ बी एंड ओ डी, ये भी आपस में क्या होंगे? इक्वल। तो यहां पर कौन बना अगला? O B must be equal to O D. ये हो गया थ्योरम। ये थ्योरम हो गया पैरेललोग्राम के साथ कि अगर कोई पैरेललोग्राम है तो उसका डायगोनल आपस में क्या करेगा? बाइसेक्ट। इसी का कन्वर्स दिया है थ्योरम 8.7, इसी का कन्वर्स दिया है कि if the diagonal of quadrilateral, page number 141 open करेंगे आप देखेंगे, if diagonal of a quadrilateral bisect each other then the parallelogram, then it is a parallelogram. मतलब अगर कोई ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसका डायगोनल बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि ओ ए इक्वल होगा ओ सी के, ओ ए इक्वल हो गया किसके? ओ सी के, और यहां से ओ बी इक्वल हो गया ओ डी के। ये आपस में क्या हो गए? इक्वल हो गए। अच्छा ये बताइए, triangle, triangle B O C में एंड ट्रायंगल ए ओ डी में क्या कॉन्ग्रुएंसी का रिलेशन नहीं है? Triangle B O C, B O C यानी ये वाला ट्रायंगल और ये ट्रायंगल ए ओ डी, ये आपस में कैसे होंगे? कॉन्ग्रुएंस होंगे या नहीं होंगे? कौन सा इसमें कॉन्ग्रुएंसी लगाएँ? देखो साइड इक्वल हो गया ना, ओ ए इक्वल हो गया किसके? ओ सी के। पहला साइड इक्वल हो गया, ये हो गया साइड। दूसरा ओ बी इक्वल हो गया ओ डी के, ये दूसरा हो गया, ये भी क्या है? Side. Side equals to side, side equal to side. अच्छा ये वाला एंगल क्या है? Angle A, let us say angle A, ये दोनों कैसे एंगल हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल है ना, vertically opposite angle, vertically opposite angle. तो वर्टिकली अपोजिट एंगल इसमें कौन कौन है? Angle B O C equals to angle A O D. तो ये एंगल आपस में क्या हो गए? इक्वल। दो साइड के बीच में एंगल है, दो साइड के बीच में एंगल है, तो एस ए एस नहीं हो गया। ये कॉन्ग्रुएंसी कौन सी हुई? एस ए एस ना, side angle side, side angle side. तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो गए? कॉन्ग्रुएंस भी हो गए। वैसे ही ये वाले एंगल और ये वाले एंगल भी आपस में क्या होंगे? ट्रायंगल। ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल भी आपस में क्या होंगे? कॉन। आफ्टर ऑल ये भी तो डायगोनल है, ये और ये भी तो आपस में इक्वल हुए, क्योंकि ये भी तो वर्टिकली अपोजिट एंगल है ना, ये वाला। तो इस प्रकार से ये वाला ट्रायंगल मैं नाम रख दूँ, पहला ट्रायंगल, दूसरा ट्रायंगल, तीसरा और चौथा। तो थर्ड ट्रायंगल किसके कॉन्ग्रुएंस है? फोर्थ के। और फर्स्ट ट्रायंगल किसके कॉन्ग्रुएंस है? सेकंड के। इसका मतलब ये इनसाइड के जो चारों ट्रायंगल हैं इसमें ये वाला इसके इक्वल और ये वाला इसके इक्वल है। तो इस तरीके से थ्योरम 8.7 में जो बात कही गई है कि अगर कोई पैरेललोग्राम है, सॉरी, अगर कोई डायगोनल इंटरसेक्ट करता है, बाइसेक्ट करता है एक दूसरे को, तो ऐसे टाइप के क्वाड्रिलेटरल को कौन सा क्वाड्रिलेटरल बोला जाएगा? पैरेललोग्राम। तो आई होप यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा कि हम लोगों ने थ्योरम 8.6 और थ्योरम 8.7 तक कवर कर लिया। इतना कर लेने के बाद अब हम लोग एक आध अच्छा सा इसका एग्जाम्पल इससे रिलेटेड या फिर एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है, so that diagonals of a rhombus are perpendicular to each other. क्या मतलब है भाई इसका? डायगोनल्स में कौन कौन से हैं? AC and BD, ये आपस में कैसे हैं? परपेंडिकुलर हैं। परपेंडिकुलर कहने का क्या मतलब है? दो डायगोनल हैं और ये आपस में कैसे हैं? 90 डिग्री। अगर ये रोम्बस होता, ऐसा अगर रोम्बस होता तो उनके बीच का जो ये डायगोनल बना हुआ है ये आपस में कैसा है? 90 डिग्री पर। ये हमें प्रूव करना है। चलिए, तो रोम्बस की एक सबसे पहली, पहली प्रॉपर्टी क्या होती है कि rhombus have all sides are equal, means A B must be equal to B C equal to C D and equal to A D. ये चारों साइड आपस में क्या हो गए? इक्वल हो गए। और रोम्बस भी एक तरीके का क्या है? पैरेललोग्राम ही तो है। रोम्बस को हम पैरेललोग्राम कह सकते हैं। किसी भी पैरेललोग्राम के डायगोनल्स आपस में क्या कर सकते हैं? बाइसेक्ट करते हैं। Means, means O A equals to O C and O B must be equal to O D. ये हमने कौन सी प्रॉपर्टी से लिखा है कि diagonals bisect each other. Diagonals एक दूसरे को क्या करते हैं? बाइसेक्ट करते हैं। तो वहां से ये लिख लिया, और ये रोम्बस की प्रॉपर्टी से कि all sides are, all sides are equal. Rhombus सभी साइड क्या होते हैं आपस में? इक्वल होते हैं। चलिए, मींस अगर मैं triangle A O B, triangle A O B and triangle A O B और ट्रायंगल ए ओ डी की बात करूं, triangle A O B, triangle A O B means इस ट्रायंगल की, triangle A O B and triangle A O D, इस ट्रायंगल की बात करूं तो इन दोनों ट्रायंगल में आपको क्या दिखाई पड़ रहा है? इन दोनों ट्रायंगल में A B equals to A D, ये हो गई first property. A B equals to A D, A B equals to A D हो गया, अगर फर्स्ट हो गया। Second, O B equals to O D, ये हो गई सेकंड प्रॉपर्टी। कहां से उठाया इसको? यहां से, O B equals to O D diagonal, this is equal to this. Now what about O A?
ओ ए का क्या ख्याल है? O A equals to O A, common, common side ना, ये तो थर्ड हो गया। This equals to this first, this equals to this second, and what about third? Third is common, O A, O A is common. तो तीनों साइड आपस में क्या हो गए? Equal. All sides are equal, triple S property, side side side. अगर ऐसा होता है, कॉन्ग्रुएंसी हमने पढ़ी थी चार, side side side, angle side angle, side angle side and R H S. अगर ऐसा होता है, तीनों साइड आपस में बराबर हो गए, ऐसा कोई भी ट्रायंगल जिसके ऑल साइड्स आर इक्वल, वहां पे आपने एक वर्ड सुना होगा सीपीसीटी, सुना था क्लास एट्थ में या नाइन्थ में ही सुना हो, CPCT, corresponding parts of corresponding triangle, corresponding, corresponding, corresponding parts of corresponding triangle. मतलब ये दो ट्रायंगल आपस में अब इनके तीनों साइड इक्वल हो गए, तो इनके angles भी आपस में क्या होंगे? इक्वल हो गए, करस्पॉन्डिंग एंगल। तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा? इसके, और ये वाला एंगल किसके होगा? इक्के, इसके, और ये वाला एंगल अब हमें प्रूव करना है कि 90 डिग्री के बराबर होगा। चलिए, एंगल ए ओ बी किसके इक्वल होगा? एंगल बी ए ओ डी के होगा या नहीं होगा? करस्पॉन्डिंग साइड सीपीसीटी से ए ओ बी, ये वाला एंगल इक्वल होना चाहिए ए ओ डी के, इस एंगल के इक्वल होना चाहिए, क्योंकि ये एंगल किसके किसके साइड बीच में है? ओ बी और ए ओ, और यहां भी ए ओ और ओ डी से बनने वाले बीच का एंगल है ये, तो ये सीपीसीटी से इक्वल होना चाहिए। ठीक है, वेल चलिए, अच्छा बी ओ डी, बी ओ डी क्या है? एक लाइन है, लाइन पे कितने डिग्री का एंगल बनता है? 180 डिग्री का। Means angle A O B plus A O B plus angle A O D must be equal to 180 degree.
सोचो, angle A O B, A O B यानी ये वाला एंगल प्लस ए ओ डी यानी ये वाला एंगल, इन दोनों को जोड़ने पर कितना आना चाहिए? 180 degree. But angle A O B plus angle A O D की जगह मैं क्या रख सकता हूं? ए ओ बी, क्योंकि ये आपस में तो इक्वल ही है, which is must be equal to 180 degree. A O B, A O B, two A O B, दो बार हो गया ना। From here, from here angle A O B 180 divided by 2, what you will get? 90 degree. Hence proved. यही तो हमें प्रूव करना था कि so that diagonals of rhombus are perpendicular to each other. तो परपेंडिकुलर हो गए एक दूसरे के, ये हमने कैसे लगाया? पहले एक क्वाड्रिलेटरल बनाया, उसमें पहले जो हमने जितने भी थ्योरम्स पढ़े हैं 8.1, 2, 3, 4 पैरेललोग्राम में, उनमें से देखिए कॉन्ग्रुएंसी, ये चारों कॉन्ग्रुएंसी, सीपीसीटी और प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम, ये सब मिलाकर ही हम आगे के क्वेश्चंस और थ्योरम्स को डिराइव कर पाएंगे, ठीक है ना। तो आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो हम लोग इसके आगे भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, थैंक यू।